शुक्रिया मम्ता, अम्वेकापर से बड़ी खबर है, खाट पर सिस्टम है, शेफ को खाट पर ले जा रहे हैं, ग्रामीर सड़क महीं होने से लगातार ऐसी दस्विरें सामने आती हैं, साथ किलोमीटर सड़क बरानी की ग्रामीर लगातार मांग कर रहे थे, पटकुरा पंच सती इसगर के वुल्टिन में इतना हैं, राइपुर से बड़ी खबर है, पटवारी संके हर्ताल को लेकर बड़ी खबर आपको बता दे हैं, आज जो सीम से बलने के बाद हर्ताल पर फैसला लेंगे, कल सीम से मुलाकात करने वाले थे, पटवारी पटवारियों के कल नहीं ह कला साथियों! प्रिवारी इसंग के हरताल जो है लगातार जारी है और स्यम से कल मुलाकात होने वाली थी पटवारी इसंग के पर कल मुलाकात नहीं हो पाई आज मुलाकात होगी और मुलाकात के बाद जो है हरताल पर फैसला पटवारी संग लेगा और इसी पर जदा जानकारी के लिए हमारे साथ सायोगी तनू जोड़ गई है तनू पटवारी संग के हरताल लगातार जारी है कल मुक्यमंतरी से मुलाकात होने वाली थी चुक्की नहीं हो पाई आज क्या स्थिती लग रहे है क्या आज मुलाकात हो पाईगी और बड़ा फैसला संग लेगा पटवारी संग आज देखें 15 मई से राजस्व पटवारी का अनिश्रित कालीन हरताल जो है वो जारी है और इस हरताल की चलते राजस्व विभाग के सारे काम जो ठपते जिसको देखते हुए राजसरकार के द्वारा पहले हरताल के खिलाब जो है एसमा लगया गया लेकिन उसके बाद भी राजस्व पटवारी के यह जो हरताल था वो जारी रहा है जिसके बाद बीते दीनों जो है कारेकारणी की बैठक हुई जिसमें राजस्व पटवारी के सभी पदाधी कारी भी हैं शामिल हो है और इस कारेकारणी की बैठक में यह फैसला लिया गया कि मुख्यमंत्री से कल मुलकात करनी की जो योजना बनी थी लेकिन किसी कारण वस जिसके बाद आज राजस्व पटवारी के जो अपनी आठ मांगों को लेकर मुख्यमंत्री से मुलकात किया जाएगा और इस मुलकात में कहा जा सकता है कि लंबी समय से चल रहे इस हड़ताल से आम जर्मानस को भी राजस्व विभाग के कारे में काफी परिशानिया हुई इस परिशानियों को देखते हुए कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री की ओर से भी राजस्व पटवारी के आठ सुत्री मांगों को लेकर सकारात्मक चर्चा हो हाला कि यह मुलकात के बाद इस परस्ट हो जाएगा कि पटवारी का हड़ताल जो है आगे कौन सा रुपता है कर